दोस्तों, AK Navlakar classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम disha gyan parikshan से, ये हमारा जो टॉपिक है disha gyan parikshan, इसमें से हम लोग आज चर्चा करेंगे आपके एग्जाम के से जो इम्पोर्टेंट है, और मैं उसी क्वेश्चन को लिया हूँ जो आपके ssc मैट्रिक लेवल में पूछे गए क्वेश्चन है। 2015 में ये क्वेश्चन, ये 2008 में पूछे गए क्वेश्चन है। तो इसको मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा। सबसे पहले आप ये ध्यान रखिए कि disha gyan परीक्षा, disha gyan parikshan क्वेश्चन बनाने से पहले कुछ कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं जिसे हमें जानना बहुत ही आवश्यक होता है। तो कॉन्सेप्ट को जानना बहुत आवश्यक है, उन चीज़ों को आपको अवगत कराऊंगा मैं। बहुत ही सरल है, आप बहुत जल्द से तुरंत देखते ही क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। और ये क्वेश्चन आता ही है, नोट कर लीजिए आप। आप विभिन्न कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ssc, PSC, Railway, banking, जो भी चीज़ें का, तो उनमें ये एक क्वेश्चन आता ही है, श्योर है। और ये दोनों क्वेश्चन जब आप कर लेंगे तो आपका 100% सभी क्वेश्चन बन जाएंगे। तो चलिए देखते हैं हम लोग कुछ बेसिक चीज़ें हैं उसको पहले बता देता हूँ। disha gyan parikshan, क्या disha gyan parikshan आप देख रहे हैं, direction sense test. तो चलिए देखते हैं कि ये अभ्यर्थियों से ऐसा आशा करता है जो परीक्षा आयोग होता है कि disha gyan संबंधी आपको कितना ज्ञान है, कितना नॉलेज है, वो अपेक्षा रखता है कि आप इस तरह की क्वेश्चन बना लें। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं दिशा, मतलब पहले तो दिशा ज्ञात कर लेते हैं। ये क्वेश्चन को छोड़िए, अभी मैं बेस, आपको बेसिक बता रहा हूँ, दिशा देख लेते हैं। तो आप जानते हैं कागज में हम लोग जो क्वेश्चन पेपर पाते हैं वो कागज ही है। तो इसमें देखते हैं ये पूर्व है, कागज चाहे ब्लैक बोर्ड चाहे किसी में भी बनाइए, इधर पूर्व, इधर पश्चिम, इधर क्या पश्चिम आप जानते हैं, इधर उत्तर बोलते हैं और नीचे को क्या बोलते हैं, दक्षिण बोलते हैं। कागज में या कोई भी चीज़ में प्रदर्शित करते हैं कागज, व्हाइट बोर्ड, ब्लैक बोर्ड, उसमें ऐसे ही आप आंसर शीट में भी ऐसे ही प्रदर्शित करेंगे, ऐसे ही हमारा क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो इधर पूर्व, इधर पश्चिम, इधर उत्तर, इधर दक्षिण। तो ध्यान रखिए चार दिशा होते हैं। अब जब हम बनाते हैं तो ध्यान रखिएगा आठ दिशा होते हैं। जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं थोड़ा सा इन आ, इसके बारे में भी हमको जानकारी होना चाहिए। ये दोनों के जो बीच वाला होता है, ये उत्तर और पूर्व के बीच मध्य, उसे कहते हैं उत्तर पूर्व। उत्तर इसी तरह से उत्तर और पूर्व के बीच उत्तर पूर्व, इसी तरह से दक्षिण और पूर्व के बीच को बोलते हैं दक्षिण पूर्व, इसको क्या बोलते हैं दक्षिण पूर्व। ठीक इसी प्रकार से दक्षिण और पश्चिम के बीच को बोलते हैं दक्षिण पश्चिम, और पश्चिम और उत्तर के बीच को बोलते हैं ठीक इसी प्रकार से उत्तर पश्चिम। तो इस तरह से कुल मिला के कितने दिशा हो जाते हैं, आठ दिशा हो जाते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट मैं बताता हूं आपको, ये तो आपको ये जानकारी हो गया, ये सामान्य चीज़ें आप सभी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि घड़ी चलने मतलब कोई भी आदमी क्वेश्चन पूछा जाता है, मान लो एक से चल रहा है या राम श्याम जो भी आपको देता है, नाम से मतलब नहीं है, आप क्वेश्चन का प्रारूप देखिए। अगर वह दाएं मुड़ता है, क्या करता है, अगर कहता है कि वह दाएं मुड़ता है, इसका मतलब है कि ये घड़ी है, आप जानते हैं यहाँ बारह छः तीन और नौ जानते हैं आप। घड़ी अगर दाएं मुड़ता है कहता है तो घड़ी के दिशा में चलता है वो इस तरह से, मतलब दाएं मुड़ना मतलब घड़ी के क्लॉकवाइज, क्या क्लॉकवाइज, ये ध्यान रखिएगा भाई, क्या क्लॉकवाइज चलता है, ये ध्यान रखिएगा। इसको कहते हैं घड़ी के दिशा में। घड़ी का कांटा कैसे घूमता है, सीधे दिशा में चलता है, तो इस तरह से क्लॉकवाइज बोलते हैं इसको। ये डायरेक्शन में बताया हूं आपको, इस दिशा में चलता है। दायां मुड़ना अगर कहेगा, आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा, यही आपका बेसिक है, इसी से आपका क्वेश्चन बनना है। अगर दाएं मुड़ता है कहता है तो घड़ी की दिशा में चलेगा, और बाएं मुड़ता है कहता है, अगर कोई व्यक्ति दक्षिण की ओर चला और बाएं मुड़ गया कहता है तो फिर वो उल्टा चलता है, इस साइड से चलता है। फिर अब अब क्या करता है वो, अब ऐसे चलता है, ऐसा इस तरह से, मतलब क्या करेगा, एंटी क्लॉकवाइज, क्या एंटी क्लॉकवाइज, ये ध्यान रखिएगा। बाएं मुड़ना मतलब एंटी क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी के विपरीत दिशा में। घड़ी के कांटा कैसे चलती है जी, घड़ी की सुई सुइयां इस तरह से चलती हैं और विपरीत कर देंगे तो ये अब इसका डायरेक्शन उल्टा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, यहाँ ऐसा हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है आपको बस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर कहता है, अगर वो कहता है कि एक बार बायां या दायां मुड़ेगा, बायां या बाएं या दाएं, एक बार अगर मुड़ा, कितने बार, एक बार मुड़ा तो 90 डिग्री मुड़ता है, ये ध्यान रखिएगा। और अगर दो बार मुड़ गया कहता है, दो बार दायां मुड़ा या बायां मुड़ा तो वो 90 गुणा दो मतलब 180 अंश अक्षांश में मुड़ेगा। तो अक्षांश से संबंधित रहेगा, तो ऐसा क्वेश्चन आप बना लेंगे। चलिए सीधे आप चलते हैं क्वेश्चन पर, सीधे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन पर। सबसे पहला देखते हैं, पढ़ लीजिए पहले क्वेश्चन को, बहुत ही सरल होता है। अमित अपने घर से उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर चला, वह दाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चला। ध्यान रखिएगा, वह और दाईं क्या बोला, और तीन किलोमीटर चला। फिर फिर क्या, फिर वह दक्षिण की ओर मुड़ा और एक किलोमीटर चला। बताइए वह अपने घर से कितने दूर पर है। तो चलिए सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे, तो ध्यान रखना है आपको, अमित अपने घर से उत्तर की ओर, तो मान लीजिए माना कि ये घर है अमित का, क्या है ये घर है, मान लीजिए इसको ओ बिंदु मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, ओ। अब क्या कहता है अमित अपने घर से उत्तर की ओर, तो अभी मैं बताया था डायरेक्शन उत्तर किधर है जी, ऊपर की तरफ, तो उत्तर की ओर ऐसा खींच लीजिए आप लाइन, उत्तर की ओर ऐसा, ये उत्तर की ओर कितना किलोमीटर चला, पांच किलोमीटर, लिख लीजिए कितना किलोमीटर चला, पांच किलोमीटर। अब कहता है वह दाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चला। तो देखिए ये सीधा ऐसे जा रहा है, आप देख लीजिए एंगल, अपने एंगल से देख लीजिए, सीधा जा रहा है तो दायां मुड़ेगा, मतलब किस तरफ मुड़ेगा जी, इस तरफ, क्योंकि मुंह इधर है तो दायां हाथ किधर होगा हमारा, हम तो सीधा चल रहे हैं ना, दाहिना इधर होगा, तो इस तरफ मुड़ा वो, और कितना चला बोल रहा है, तीन किलोमीटर चला, लिख लीजिए।
फिर वह दक्षिण की ओर मुड़ा बोल रहा है, तो दक्षिण नीचे तरफ होता है, तो दक्षिण की ओर मुड़ जाइए, और दक्षिण की ओर मुड़ करके कहता है वो एक किलोमीटर चला। कितना चला? एक किलोमीटर चला। अब बताइए अपने घर से कितनी दूर पर है। तो ध्यान रखिएगा भाई, यहाँ नाम दे दीजिए इसको ओ, इसको नाम दे दीजिए ए, ये वाला बिंदु, इसको नाम दे देते हैं बी, इसको सी, सॉल्व करने के लिए। अब चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ से अपने घर से, तो घर कहाँ है उसका, ये ओ है आपका, शुरू में बताए हैं। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी बोल रहा है। तो अब क्या करेंगे हम लोग जी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी बोल रहा है तो इसको ऐसे खींच लीजिए, इसको भी ऐसे बना दीजिए, और ये तो ओ है, और इसको डी नाम दे दीजिए। अब अपने घर से अब क्या बोल रहे हैं, यहाँ की दूरी पूछ रहा है वो, यहाँ घर से यहाँ तक की दूरी पूछ, पूछ रहा है ना, वह अपने घर से कितने दूर पर है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक वह कितने दूर पर है। तो ये ध्यान रखना है आपको। तो हमको क्या निकालना है अब, इसी भुजा की मतलब यहाँ तक की लंबाई निकालना है। तो अभी हम लोग क्या बना लिए, समकोण एक त्रिभुज बना लिए। तो ध्यान रखिएगा पाइथागोरस प्रमेय आप जानते हैं, पाइथागोरस प्रमेय में होता है, पाइथागोरस प्रमेय से बनेगा ये, कैसे बनेगा ये, पाइथागोरस प्रमेय से। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं, ये भुजा की लंबाई कितना है, ओ और ए का पाँच किलोमीटर, ए और बी का तीन किलोमीटर, तो ये भी तीन किलोमीटर होगा। ध्यान रखिएगा ये भी क्या होगा, तीन किलोमीटर होगा, ऊपर बराबर है दोनों। और यहाँ से नीचे आए तो एक किलोमीटर है, लेकिन यहाँ से चलिए गैप कर देता हूँ थोड़ा सा मैं समझने के लिए आपको, यहाँ तक ये बी से सी तक चला तो एक किलोमीटर चला। अब देखो इस भुजा की लंबाई कितना है, पाँच किलोमीटर है। तो हमको अब सी डी ज्ञात करना है, क्या करना है, सी डी ज्ञात करना है। तो चलिए देखिए सी और डी भुजा हमको निकालना है, सी और डी। तो सी और डी कैसे निकालेंगे, ए और ओ में, इसमें ए और ओ में माइनस कर देंगे बी और सी को, क्या कर देंगे, बी और सी को। तो चलिए देखिए आप, ए और ओ का मान कितना है, पाँच किलोमीटर, लिख लीजिए पाँच माइनस बी और सी का कितना है, एक किलोमीटर, तो पाँच, five minus one is equal to कितना आएगा, चार किलोमीटर। कितना आ गया, चार किलोमीटर। तो देखिए हमारे पास सी और डी की लंबाई आ गई, कितनी आ गई सी और डी का, अब चार किलोमीटर, लिख लीजिए यहाँ पे, निकाले अभी हम लोग चार किलोमीटर। तो अब चलिए देखते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र क्या होता है जी, आप सभी जानते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। तो चलिए देखते हैं पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, कर्ण का वर्ग क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर रूट लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। ध्यान रखिएगा भाई, ये रूट बाई है। तो देखिए लंब कौन सा भुजा होता है, ये वाला होगा सी और डी, और कर्ण कौन सा होगा, चलिए मैं लिख देता हूं, ये कर्ण है आपका और इसी को हमको ज्ञात करना है। शुरू बताया था मैं ओ से सी तक, तो ऐसे क्वेश्चन बोलेगा अपने जगह से जहां पहुंचा वहां तक की दूरी, तो आपको ऐसे त्रिभुज बना के निकालना पड़ेगा, ये आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो पांच में से एक गया तो चार किलोमीटर। अब चलिए देखते हैं हम लोग, ये किसका आ गया, सी और डी का आ गया चार किलोमीटर, तो ये चार किलोमीटर लिख दिया मैं यहाँ पे। और ओ और इसकी इसका क्या है, ओ और डी का तीन किलोमीटर। तो देखिए ये कर्ण है, ये वाला भुजा कर्ण होता है, इसको लंब बोलते हैं, ये वाला जो सी और डी है, और ओ और जो डी है इसको बोलते हैं आधार। क्या बोलते हैं, आधार। तो चलिए लिख लीजिए यहाँ पे आप, लंब कितना है हमारा जी, डी और सी कितना है, चार किलोमीटर लिख दिया हूं मैं, तो चार का वर्ग कर लीजिए, प्लस आधार कितना है जी, आधार मतलब ये डी और सी, तो डी और सी कर लीजिए, कितना है तीन किलोमीटर, तो तीन का स्क्वायर ये हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग, देखिए क्या ज्ञात कर रहे हैं यहाँ पे, ओ और सी क्या ज्ञात कर रहे हैं, ओ सी, ये ध्यान रखना है, ओ और सी कर्ण ज्ञात कर रहे हैं ना, तो उसको भी लिख लीजिएगा। अब क्लिक कर लीजिए रूट में चार चौक सोलह प्लस तीन तिया नौ, तो सोलह और नौ कितना होगा जी, जोड़ लीजिए पच्चीस होगा। और पच्चीस को हल करेंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा, पाँच का रूट पच्चीस, पच्चीस रूट है तो कितना आएगा पाँच। तो ओ सी की लंबाई मतलब अपने घर से वह अब कहता है बताइए वह अपने घर से कितने दूर पर है, तो अपने घर से कितने दूर पर है, पाँच किलोमीटर पर है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल अच्छे से कर लीजिएगा इस गणित को। ये रीजनिंग का सवाल आपका आता ही आता है, इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, इसीलिए मैं दो क्वेश्चन लिया हूँ। इतना आप कर लिए तो इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, बस फिगर बदल देगा वो। ये ये आपका एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन था, इसीलिए मैं इसको लिया हूँ 2015 में, ध्यान रखिएगा ये वाला जो क्वेश्चन, बस मैं नाम बदल दिया हूँ, उसमें नाम नहीं बदला है। एग्जाम में क्या होता है, नाम को बदल देते हैं, बाकी क्वेश्चन पैटर्न वही रहता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही सरल है, इसको सॉल्व करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या कहता है, पढ़ लीजिए पहले क्वेश्चन को। एक आदमी पाँच किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर चलता है, दाएं मुड़कर दस किलोमीटर चलता है, अब वह बाएं मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है, अंत में बाएं मुड़कर पुनः दस किलोमीटर चलता है, बताइए वह किस दिशा में चल रहा है। इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, बस दो ही प्रकार का होगा, इसमें सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। चलिए देखिए, एक आदमी पाँच किलोमीटर उत्तर दिशा, किस दिशा में जा रहा है उसको ध्यान रखना है सबसे पहले आपको। तो ये क्या, एक आदमी किस पाँच किलोमीटर ना उत्तर दिशा की ओर, किसकी ओर, तो चलिए यहां से कर लेते हैं उत्तर की ओर पाँच किलोमीटर, किसकी ओर, ए नाम जो भी आप दे सकते हैं, नाम नहीं देंगे तो भी चलेगा। उत्तर दिशा की ओर चलता है, कितना किलोमीटर चलता है, पाँच किलोमीटर, लिख लीजिए पाँच किलोमीटर चला। अब कहता है देखिए, अब वह दाएं मुड़कर कहता है, अब देखिए यहां से चल रहा है दाएं, फिर बताया हूं मैं, जब आप सामने ऐसे चलते रहते हैं तो दाहिना हाथ इधर है, तो इस तरफ मुड़ाओ और दस किलोमीटर चला कहता है। कितना चला, देखिए दाएं मुड़कर दस किलोमीटर चलता है। अब वह बाएं मुड़कर कहता है, अब देखिए ये ऐसे चल रहा है, फिर ऐसे अब सीधा हो जाएंगे आप इस साइड से, तो क्या कहता है, अब बाएं मुड़कर, अब यहां से बाएं कहाँ होगा जी, इधर होगा, इस साइड होगा, बायां बायां मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है। कितना किलोमीटर चलता है? पाँच किलोमीटर, मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी पाँच किलोमीटर, पाँच किलोमीटर चलता है। अंत में बाएं मुड़कर दस किलोमीटर चलता है, अंत में फिर वो बाएं मुड़ता है, मतलब यहाँ से ऐसे जा रहा है तो बाएं इस साइड होगा ना भाई, सीधा आप खड़े हैं तो ध्यान रखिएगा। तो ये फिर कितना चलता है? दस किलोमीटर चलता है। बताइए वह किस दिशा में चल रहा है? तो चलिए देखिए अब किस दिशा में चला है। यहाँ से उत्तर की ओर गया, देखिए यहाँ से कहाँ गया, यहाँ से उत्तर की ओर गया, ध्यान रखिएगा उत्तर गया ना। फिर वो क्या किया, दाएं मुड़ गया, दस किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़ा, फिर उत्तर की ओर गया, और फिर उत्तर से फिर इधर मुड़ रहा है, तो किस दिशा में आ रहा है जी? ये पश्चिम दिशा की ओर आ रहा है। समझ में आ रहा है? आप देखिए यहाँ से नक्शा में देख लीजिए, पूर्व है इधर, इधर पश्चिम है, इधर उत्तर है और इधर दक्षिण है। तो देखिए पहले तो उत्तर की ओर चला, ये ये जो उत्तर दिशा है इस ओर चला ना ऐसा, फिर दाहिना मुड़ा तो पूर्व की ओर गया, फिर ऊपर तरफ गया, फिर बायां मुड़ा वो, फिर ऊपर की तरफ गया तो कौन सा उत्तर की ओर गया, फिर ऐसे आया, फिर बायां मुड़ा और बायां मुड़ के ये फिर आया, तो ये क्या है, कौन सा दिशा में आ रहा है? पश्चिम है ना इधर, तो ये कौन सा दिशा में आ रहा है? पश्चिम की ओर। तो इसका आंसर होगा पश्चिम। तो बिल्कुल आप आंसर ऐसा देख लीजिए जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन में दिए रहता है, उस क्वेश्चन में आप क्या टिक करेंगे, पश्चिम को टिक करेंगे। तो चलिए डिस्क्रिप्शन लिंक में और बहुत सारे वीडियो दिया है, आप वहां से maths सारे संपूर्ण विषय का अध्ययन कराया जाता है। दोस्तों जो नए हैं इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो निकले उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लाइक करें और शेयर जरूर करें। Thank you.